कि एक बार एक चूहा शराब के टब में गिर गया। अब जब वो बाहर निकला तो कहता है, कहाँ है बिल्ली, लाओ उसको मैं खाऊंगा। लेकिन थोड़ी देर बाद जब नशा उतरा फिर बिल्ली से डर के भाग रहा था। तो ये तो जब तुम गुरु के पास आते हो तो एक नशा चढ़ जाता है, शराब के टब में गिर जाते हो, और उसके बाद जब वो नशा कम होता है फिर वही मन, फिर वही स्वभाव, फिर वही बातें, फिर वही विकार। इसका बहुत अच्छा उपाय गुरु नानक देव जी ने बताया कि चढ़ी खुमारी नानका, और कैसी चढ़ी, जो चढ़ी रहे दिन रैन। ये नहीं कहते कि थोड़ी देर को खुमारी चढ़े और फिर उतर जाए। खुमारी ऐसी चढ़े जो फिर चढ़ी रहे। ये जितने भी सवाल अभी सबने किए, उत्तर तो एक ही है कि जब आप अपनी मैं में आते हो, सारे विकार वहीं तो आते हैं। अगर आप परमात्मा को समर्पित रहो, उस खुमारी में रहो, उस नशे में रहो, ना आपको कर्ता भाव आए, ना आपको विकल्प आए, ना आपके अंदर जगत का चिंतन चले, आप आनंद में हमेशा रह सकते हो। एक सूखा कपड़ा, उसको आग जल्दी पकड़ेगी, गीले कपड़े को थोड़ी देर से पकड़ेगी, पर जो कपड़ा पानी में पड़ा ही रहेगा उसको तो आग लगने की संभावना ही नहीं है। सुमिरन माना क्या होता है? थोड़ी देर के लिए जो किया जाता है उसको सुमिरन नहीं कहते। सब लोगों के अंदर भ्रम है, जैसे गुरु लोग नाम दे देते हैं। अब कहते हैं हम सवेरे सिमरन में बैठे थे। सिमरन इसको नहीं कहते जो थोड़ी देर नियम से कर लिया जाए। सुमिरन तो वो होता है जो हर श्वास में चलता रहे। सुमिरन ये नहीं होता कि हम भगवान को स्मरण कर रहे हैं, राम राम जप रहे हैं, राधे श्याम कर रहे हैं, हमने कहा ये सिमरन है। ये भी सिमरन नहीं है। सिमरन है जब राम जपत रामी रहा और आप विसर्जन होए, मतलब आपा गुम होना ही सिमरन है। अपनी मैं में ना वर्तना ही सिमरन है। अब मैं ना आए, इसके लिए बहुत कोशिश करने के बाद भी लाभ नहीं होएगा, लेकिन चेंज कर दो। जैसे मैं मैं करते हो, अब तू तू करना शुरू कर दो, तो सिमरन हो सकता है सच्चा।
सब लोग क्या कोशिश करते हैं, मैं को हटाऊं, मैं को हटाऊं, मैं हटती नहीं है। लेकिन तू ही तू में आ जाओ, अपने आप को गुम कर दो। तू तू करता तू ही भया, मुझ में रही ना मुँह। आपा पर का मिट गया, जित देखा तित तू। अब जब तू ही तू है तो कोई हलचल है ही नहीं। फिर आज हम बन के बैठते हैं तो फिर हमें पास्ट फ्यूचर बहुत कुछ सताता है। आगे की सोचनी है, पीछे की सोचनी है, मेरे को डिसीजंस लेने हैं, मेरे को ये करना है। लेकिन अपने को गुम कर दो और भगवान ही रह जाए तो अपने आप ही जीवन की दिशा ठीक हो जाती है। अब सब लोग बोलते हैं आकाशवाणी, भाई कहानियों में भी आता है, कई किताबों में आता है, कई शास्त्रों में आता है, संत को आकाशवाणी हुई। आकाशवाणी क्या होती है? कोई आकाश में कोई बैठा है जो बोलेगा आकाशवाणी होगी। अंदर तुम्हारे ही पोलार है, खाली स्पेस है, आकाशवत। आकाशवाणी मना जो परमात्मा प्रेरणा देता है। एक आपका अभिमान बोलता है, एक ईश्वर प्रेरणा देता है। जब आपका अभिमान बोलता है तो उसमें हमेशा संशय बना रहता है, पर जब आप जानते हो अंदर से ये प्रेरणा ईश्वर की हुई, वो हमेशा सही होती है और वो आपको निश्चिंत भी कर देती है। लेकिन उस प्रेरणा को समझने के लिए अंदर मन का शोर खत्म होना ज़रूरी है। आज अगर एक माँ का मन करे मैं स्कूल जाऊं, अपने बच्चे की प्रेयर सुनूं, मेरा बच्चा प्रेयर कैसे करता है, तो ज़रूर वो टीचर को रिक्वेस्ट करेगी कि बाकी सारे बच्चे चुप रहें, मेरा बच्चा ही प्रेयर बोले ताकि मैं उसको सुन पाऊँ, तो मज़ा आएगा उसको। अभी यहाँ पर तुम बैठे हैं, समझो तुम्हारा मन करता है हमसे भजन सुनने का। अब हम जब भजन गाएं, कोई मेरे साथ साथ दूसरा भी गाए, आप उसको कहते हो आप चुप हो जाओ, आप रिपीट गाओ पीछे से, एक बार इनकी आवाज़ में हमको भजन सुनने दो। यानी जब आप बाकी की आवाज़ें बंद करते हो तब आप वो सुन पाते हो जो आप सुनना चाहते हो। मन का शोर जब तक रहता है हम ईश्वर की आवाज़ नहीं सुन पाते हैं। और मन का शोर क्यों रहता है? हौमै रहती है, अहंकार रहता है, तो मन का शोर भी रहता है।
जब होमे खत्म करोगे मन का शोर भी खत्म हो जाएगा। और कोई साधन नहीं है मन का शोर खत्म करने का। जितनी मैं प्रबल है उतना मन में शोर ज़्यादा है। सारा दिन मन चल रहा है, सारा दिन मन संकल्प विकल्प कर रहा है, बातें आ रही हैं, बातें जा रही हैं। और अज्ञानी व्यक्ति इरिटेट भी नहीं होता है, भाई इतनी पुरानी पुरानी बातें अंदर पड़ी हैं, इतना मन में ख्याल पड़े हुए हैं, शायद तुम कभी इरिटेट भी नहीं होते, इसीलिए उन चीज़ों को बरतते भी रहते हो। कल भी बात हो रही थी किसी से, साल भर पहले आपने कुछ कहा था, शायद वो मेरे अंदर पड़ा है। हद की बात है, साल भर तुम्हारे अंदर मन ने शोर किया और तुम्हें समझ नहीं आया, तुमने बात ही नहीं की, ना अभ्यास किया उसको मिटाने का। साल भर से एक बात, एक नेगेटिव अप्रोच तुम्हारे अंदर शोर कैसे कर सकती है? तुम इतना ज्ञान सुनते सुनाते हो, आत्माकार वृत्ति होनी चाहिए। तुम्हारी वृत्ति में, ज्ञान वाली वृत्ति में कोई नेगेटिविटी विक्षेप कर रही है, तुम्हारे प्रेम में कोई चीज़ बाधा बन के खड़ी हो रही है और तुम उसको जान पहचान नहीं रहे हो, बल्कि उसका चिंतन लेके चले ही जा रहे हो। ये तुम्हारी असावधानी हो गई। अब नेचुरल सी बात है, जहां मन का शोर खड़ा है वहां पर भगवान की आवाज़ भी ठीक नहीं आएगी। ऐसे कई बार होता है, हमारा अनुभव तो है, कभी हर बात के लिए गुरु से बात नहीं भी हो पाती थी, दूरी बहुत थी, जाएं मिलें, फ़ोन की सुविधाएं नहीं थी हम लोगों के समय, लेकिन कभी-कभी किसी बात पे ऐसे उलझन होती थी तो बस रात को चाहे सोते समय एक प्रेयर कि भगवान इस उलझन को सुलझाओ, ये बात क्यों बीच-बीच में आके मुझे आपसे दूर कर रही है। इतना ही खाली मन को अनसुना करते थे, अंदर से ही राइट प्रेरणा आ जाती थी। तो समझ में आता था मन का शोर किनारे करो और भगवान को सुनना चाहो तो तुम भगवान की आवाज़ सुन सकते हो और वो आवाज़ तुम्हें सेटल डाउन भी कर देती है। ये सारा शोर अहंकार के कारण ही तो है, और किस वजह से है? कभी इंसान सोचता है मैं नहीं करूंगा तो कौन करेगा, मैं बहुत अच्छा करता हूं। आखिर इस मैं का स्वरूप क्या है? अभी भगवान बता रहे थे दृष्टांत कि देवताओं को अभिमान आया।
और एक तिनका रखा यक्ष रूप भगवान ने आके। अग्नि को बोला, तुम क्या कर सकती हो? बोला, मैं इसको जला सकती हूँ। वायु देवता ने बोला, इस तिनके को हम उड़ा सकते हैं। जल देवता ने बोला, हम इसको बहा के ले जा सकते हैं। भगवान ने तीनों को बोला, कोशिश करो। तीनों ही देवता थक गए, तिनके का कुछ बिगाड़ नहीं पाए। देवता हैरान हो गई, क्या है? उमा देवी प्रकट हुई। उन्होंने कहा, ये यक्ष रूप में भगवान स्वयं थे, तुम्हें दैत्यों को जीतने का अभिमान आया और भगवान तुम्हारा अभिमान हरने के लिए दिखा गए कि तुम्हारी ताकत तो एक तिनके पर भी नहीं चलती है, दैत्यों को तुमने क्या जीता? मेरी शक्ति थी, मेरी सपोर्ट थी, मैं ही तुम्हारे अंदर हिम्मत बन के बैठा था, मेरे सहारे तुमने इसको जीता। अब हर जगह होता क्या है, हम शरीर के अभिमान में आ जाते हैं क्योंकि शरीर द्वारा होता हुआ दिखता है, और आप सोचते हो मैं गया, मैं आया, मैंने किया, मैं ना करूं तो कौन करे। ये सब होमे की बीमारी है। भय, विकल्प, मान अपमान महसूस होना, नेगेटिव अप्रोचेज में जाना, ये सब होमे का रोग है। जहां जितनी मैं प्रबल है, ये सारे रोग भी पड़े हुए हैं। अहंकार है तो बीमारियां होंगी ये वाली, कैसे हो सकता है ना हो। गाड़ी है तो मेंटेनेंस मांगेगी, क्लीनलीनेस मांगेगी। आजकल सोसाइटीज़ में रहते हैं तो वहाँ पर देखो हर महीने मेंटेनेंस चार्जेस, चाहे क्वार्टरली लें चाहे मंथली लें, देने ही पड़ते हैं। ये सारे होमे के रोग हैं। जिन बीमारियों से आप ग्रस्त हो, मानसिक बीमारियों से, ये सब आपके होमे के कारण है। एक अहंकार जब निकल जाता है, सब विकार खुद ब खुद निकल जाते हैं। अगर ये एक अभिमान मर जाए। पर मुश्किल क्या है, अभिमान मरता नहीं। बोला माँ मरे फल एक है, बाप मरे फल चार, और भाई मरे तो हानि बहुत, कहे कबीर विचार। ममता मरे फल एक है, माँ मना ममता, एक विकारी गया।
बाप मरे फल चार, बाप माना अहंकार, ये सरदार है सारे विकारों का। जहां शरीर का अहंकार आता है मैं, फिर कामना भी होती है, फिर कामना की पूर्ति नहीं होती तो क्रोध भी होता है, कामना की पूर्ति होती है तो लोभ होता है, फिर जिससे लोभ हो गया उसमें ममता भी फंस जाती है, पॉजिटिव मूड आ जाता है। तो बाप मरे फल चार, पर भाई मरे हानि बहुत। भाई माना भाव, श्रद्धा, प्रेम, विश्वास। जब इनका मौत होता है, अब इनका मौत आप किसमें मानते हो? भाई पूरी अश्रद्धा आ जाए तब मानते हो। पर भाव की हानि, एक संकल्प में भी भाव की हानि तो बहुत हानि हो जाती है, क्योंकि दिमाग का एक कीड़ा छूट गया दिमाग में। एक भी बात ऐसी नहीं आनी चाहिए मन में जो मेरे भाव की हानि करे, क्योंकि मेरे जीवन की हानि हो जाएगी। पता नहीं उसका परिणाम मुझे कहाँ तक भुगतना होगा, कहाँ तक ये मेरे साथ चलेगा, कितनी बार मेरे अहंकार सिर उठाएगा, अश्रद्धा सिर उठाएगी, तो ये बल्कि गलत हो जाएगा। और जो बाकी भी बातें आती हैं, समझो यहाँ चलते चलते भी आती हैं, वो भी अहंकार के कारण ही तो हैं। कभी गुरु का शब्द लग जाता है, कभी अपने अकॉर्डिंग नहीं मिलता तो परेशान हो जाते हैं, कभी गुरु कोई राइट कैच नहीं कर पाते हैं। ये सब है क्या? अभिमानी तो है और तो कुछ भी नहीं है। और देखो शरीर को तो मुर्दे से ज़्यादा कुछ नहीं है। तुम जिसको घर कहते हो, हम उसको मुर्दा घर कहते हैं। सारे मुर्दे कहाँ से आते हैं? घरों से ही तो आ रहे हैं। तो मुर्दा घर हुए कि नहीं हुए? तुम कहते हो मेरा घर, हम कहते हैं मुर्दा घर। रोज वहीं से ही तो मुर्दे निकलते हैं। आज माँ का मुर्दा निकला, बाप का मुर्दा निकला, दादा का मुर्दा निकला, कहाँ से निकले? तुम्हारे घर से ही आ रहे हैं। तो इसका मतलब मुर्दा घर है। ठीक बोला कबीर ने, साधो ये मुर्दों का गांव, मुर्दों का गांव है। अभी सारे मुर्दे अभिमान कर रहे हैं, जो कुछ कर नहीं सकते। अभी थोड़ा सा ही शरीर में तकलीफ आ जाए तो तुम पानी पीने योग्य अपने ही नहीं रहते, किसी की सेवा तो क्या करोगे। थोड़ा सा ही दिमाग की नस हिल जाए तुम्हें पागल खाने छोड़ाएंगे। किस चीज का अहंकार? करन करावन आपे आप, मानुष के कछ नाई हाथ। मानुष यतन करत बहु भांत, तिसके कर्तव्य व्यर्था जात। ये सब कर्तव्य तो व्यर्थ है तुम्हारा। ईश्वर अगर चाहे तुम्हें सफल करे, और ना चाहे तो विफल करे। किसकी चलती है, किसकी बात पूरी होती है, विचार करके देखो। अब तुम हौमे में आओगे तो विकार सारे ही हमला करेंगे, पर अगर प्रेम में, ज्ञान में गुम रहोगे तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि तुम घर में हो या सत्संग के दायरे में हो। क्या ऐसा होता है सत्संग में आओ, आपकी चेन सोने की है, घर पहुंच के लोहे की हो जाएगी या पीतल की हो जाएगी? सोना तो सोना रहेगा, सत्संग में भी घर में भी। निश्चय तो निश्चय है, उसमें यहाँ निश्चय और वहाँ विकार तो है नहीं। अब क्या होता है, एक बार अपने सूक्ष्म मन को पढ़ो, तुम्हें यहाँ रहना अच्छा लगता है, तुम्हें गुरु से प्रेम भी है, सब कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन जिन स्वभावों के गुलाम हो ना, यहाँ उनके संकल्प उठते हैं और तुम अपने मन को विचार देते हो, अच्छा यहाँ नहीं, दो दिन बाद तो घर जाना ही है, चार दिन बाद तो घर जाना ही है, फिर तुम्हारा मन शांत हो जाता है। अब तुम संकल्प का बीज यहीं से डाल के गए कि नहीं? तुमने सही विचार नहीं दिया अपने मन को। अपने मन को ज्ञान से जीतना और अपने मन को दबाना, इन दो बातों में फर्क है। एलोपैथी बीमारी को दबा देती है, इंस्टेंट रिलीफ तो हो जाता है, बीमारी को दबा देती है। होम्योपैथी टाइम लेती है, इंस्टेंट रिलीफ नहीं मिलता उससे, लेकिन बीमारी को जड़ से ख़त्म करती है। आप लोग यहाँ आके एलोपैथी में चलते हो, जबकि हम आपको कहते हैं इट्स रॉन्ग। इमीडिएट रिलीफ के पीछे मत भागो, विकार की जड़ को ख़त्म करो। किसी भी पेड़ के टहनियाँ पत्ते काट देने से काम नहीं बनता। अगर हमें पेड़ हटाना है, हमें उसकी जड़ को जलाना होता है, जड़ को काटना होता है, ताकि पेड़ हट जाए वहां से। यही बात है, आप लोग ज्ञान के बाद जो पुरुषार्थ करते हो वो पुरुषार्थ टेम्परेरी नहीं होना चाहिए। क्या ठीक है फॉर द टाइम बीइंग, जो फॉर द टाइम बीइंग अपने को बनाते हैं वो रहते विकारों के गुलामी हैं। निर्विकार आत्मा में कभी स्थिति नहीं होती उनकी, क्योंकि उन्होंने बस मन को थोड़ी देर के लिए हटाया, उसके बाद फिर वहीं के वहीं खड़े हुए हैं।
हालत वही की वही है, अज्ञान वही का वही है। जब तक आप एक चीज को सही एटीट्यूड नहीं दोगे, वो आपके जीवन में अच्छी चीज धारण नहीं हो पाएगी, गलत चीज निवृत्त नहीं हो पाएगी। आप एक आदमी को बस इतना बोलो, मीठा नहीं खाना है तुझे, मीठा नहीं खाना है, उसको आकर्षण बना रहेगा। पर उसकी बुद्धि में ये बिठा दो कि डायबिटीज का प्रॉब्लम आगे सारे ऑर्गन्स खराब करता जाएगा, तेरा सारा जीवन पीड़ा में जाएगा, तकलीफ में जाएगा। उसकी बुद्धि में बात बिठा दो। अब परहेज तुम नहीं करवाओगे, तुम ऑफर भी करोगे तो वो कहेगा नो, मुझे नहीं खाना। ज्ञान एक समझ है, ज्ञान रटने की चीज नहीं है। शास्त्र याद हो जाएं, श्लोक याद हो जाएं, चीजें याद हो जाएं, ज्ञान माना समझ। गुरु आपको सही और गलत दोनों को खोल के बता रहा है। अब आप जब समझ जाओगे तो आप अपने आप ही ऊपर उठ जाओगे। आपको पता है जहर खाने से मौत होता है, आपकी बुद्धि में बिठा दी गई बात, बस। अब किसी को रोकने की जरूरत थोड़ी पड़ती है। आप अलर्ट हो, कितनी मर्जी गफलत में भी सावधान हो, जहर ना खा जाऊं। आपको पता है फिनाइल पीने की चीज नहीं है, कितनी प्यास लगी हो फिनाइल की कैन पड़ी हो पास में, नहीं पियोगे? आपको मालूम है। ज्ञान नहीं कहता डूज एंड डोंट्स। हम आपके लिए कागज पे चार्ट लगा नहीं सकते हैं, आप ये करो आप ये ना करो। हम सच और झूठ खोल के बताते हैं। अब आगे आप देखो आपको किस दिशा में जाना है, आपको देखना है। बहुत सीधी बात है। आप अगर भीतर का रस पाना चाहते हो, जैसे एक मणि होती है, मणि को देखने के लिए मणि के प्रकाश में ही देखा जाता है। बाहर की लाइट्स अगर हम ऑन रखेंगे मणि को नहीं देख सकेंगे। बाहर की लाइट्स ऑफ कर दो, मणि को मणि के प्रकाश में देख लोगे। आपको अंदर का आनंद चाहिए, आपको बाहर से ये इंद्रियों से आने वाले रस, ये व्यापार बंद करने होंगे, तभी अंदर का रस पा सकोगे। ये मैं आपका। अब जब आप ये चिंतन करोगे, नहीं मैंने ये रस नहीं लेना, मैंने ये रस नहीं लेना, बात नहीं बनेगी। आप ईश्वर के उस रस में चखा तो है, उसमें डूबो, उसकी चाहत बढ़ाओ, आपकी ये चाहत अपने आप खत्म हो जाएगी।
एक प्रोसीजर है, राइट। किसी चीज को जोरी छोड़ने से काम नहीं बनता है, छूटता नहीं है। आज आपको पता चलता है मेरी ममत्व बुद्धि है कहीं पर, अब गुरु को लिख के दे दो मैं कैसे ऊपर उठूं, तुम बताओ कैसे उठोगे। जैसी प्रीत राम में वैसी हरि में होए। इतना ही प्रोसीजर है ना कि जो संसार में मन लगा के रखा है मैंने, अभी मेरी प्रीत परमात्मा से बढ़नी चाहिए। कैसे बढ़ती है प्रीत परमात्मा से? भगवान गीता में बोलते हैं, बार बार मेरे नाम और गुणों का कीर्तन। संसार में भी हमारी प्रीत किसी से कैसे बढ़ती है? उसका चिंतन करने से, उसके गुणों को याद करने से, उसकी तरफ से जो मेरे लिए पॉजिटिव होता है बार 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 याद करता हूँ, शुक्रानों में भीगता हूँ, तो प्रीत बढ़ती है। परमात्मा से प्रीत कैसे बढ़े? उसके लिए सबसे सरल उपाय है नाम और गुणों का कीर्तन। कीर्तन माना ढोलक लेके बैठ जाना, चार लोग इकट्ठे करना नहीं। मेरा मन कीर्तन करता रहे, मेरा मन यश गाता रहे, मेरा मन हर समय उनके प्रेम में बलिहार जाता रहे, भीगता रहे। एक छोटी से छोटी बात को भी अनुभव का मोती बना के अपनी माला में गुथ लूं मैं प्यार की, तब बात है। एक एक नज़र पे भी निहाल जाऊं, एक एक शब्द पे भी बलिहार जाऊं, एक एक गाइडेंस को भी कैच करूं, प्यार के हर स्वरूप को समझूं, अपने आप ही मेरे अंदर भक्ति बढ़ने लगती है। तो ज्यों-ज्यों भक्ति बढ़ती है, प्रेम बढ़ता है, मैं पीछे छूटती है, क्योंकि हर बात में हम भगवान को आगे करते जा रहे हैं। वही रह जाता है जीवन में, हमारी मैं विदा हो जाती है, अहंकार विदा हो जाता है, हौमै का रोग निवृत्त हो जाता है। तो अभ्यास तो इस तरह का चाहिए हमें। बाकी ये दबाना अपने को, ये चीज़ गलत है। To suppress a desire is also a desire, and to fulfil a desire is also a desire. ना हम आपको सप्रेस करने को बोलते हैं, ना हम फुलफिल करने को बोलते हैं, लेकिन यहाँ है विलिंग रेनंसिएशन। और विलिंग रेनंसिएशन की भावना हमेशा अपने अंदर से आती है, क्योंकि जब ये रस आवे तो वो रस नहीं भावे। आज एक चीज में सुख समझ के आप उसका त्याग करना चाहोगे, आपके मन में उसका चिंतन रह जाएगा।
हो ही नहीं सकता ना रहे। अभी समझो हमारे यहाँ कोई रहने आया, जाती बार अपनी अटैची भूल गया, चला गया, तो वापिस आएगा ही ना अटैची लेने, जी मेरी अटैची यहाँ रह गई थी। लेकिन रास्ते में कहीं अटैची उसकी खो गई, ट्रेन में से कोई उतार ले गया, अब हमारे यहाँ तो वापस नहीं आएगा लेने, अब कहेगा पता नहीं कहाँ गुम हो गई। जब आप करता हो के सुख समझ के बाहरी त्याग की कोशिश करते हो, आप एक दिन ग्रहण का प्रयास भी करेंगे। लेकिन प्रेम में गुम क्या-क्या छूटता जाता है, कहाँ छूट जाता है, मालूम ही नहीं पड़ता है। कितने लोग सवाल करते हैं, आप लोगों का मन नहीं गया दुनिया में, ऐसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ। तो सच में आज अनुभव एक ही है कि गुरु के प्यार में पता ही नहीं चला दुनिया होती भी है। बहुत सारी बातें तो भी निष्काम के दायरे में पता चली, बड़ी इनोसेंसी से बढ़ते रहे हम लोग, क्योंकि उनके सिवाय कुछ दिखता नहीं था, उनके सिवाय कुछ समझ आता नहीं था। लगा ही नहीं कि दुनिया भी है, संसार भी है, ना ग्रहण की भावना आई, ना त्याग की भावना आई। एक दिल दिमाग में वो छाए रहते थे। तो उस भक्ति में, उस प्रेम में हर वक्त उन्हीं की सोच, उन्हीं का चिंतन, इन चीज़ों ने अपने आप ही मन को हर तरफ से हटा दिया। आपको घर से यहाँ आना है, आप कदम आगे बढ़ाते हो, घर पीछे छूटता जाता है। और अगर घर बैठ के ये सोचना शुरू करो जाना है, इतने कदम चलना है, नहीं आ पाओगे। आप बस शुरू कर देते हो चलना, पीछे का सब पीछे अपने आप ही रह जाता है। आगे बढ़ा कदम, रुकना तेरा काम नहीं, चलना तेरी शान। चल चल रहे नौजवान, बढ़ो आगे, आगे की तरफ देखो, पीछे की तरफ मत देखो। आज कुत्ता सूखी हड्डी से मजा समझ रहा है, क्या आपका उसको देख के कभी दिल करता है मैं भी चूसूं ये हड्डी, मैं भी चबाऊं, कुत्ते से छीन के आज मैं ले जाऊं? नहीं मन करता ना, वो उसका आहार है, हमारा आहार नहीं है। जब हम गुरु के पास बैठ के ये समझ जाते हैं हमारा एम क्या है, हम अपने जीवन का क्या उद्देश्य बना रहे हैं, भले संसार के प्रत्यक्ष सुख देखने में भी आए, भले दुनिया वो सुख लेती हुई भी नजर आए, पर जैसे कुत्ते की हड्डी में मन नहीं जाता, ऐसे प्रेमी भक्त का मन कभी सांसारिक सुखों में नहीं जाता।
ना उसको धन वालों में मन जाता है, ना उसको बंगले वालों में मन जाता है, ना उसको भोग विषयों में मन जाता है। वो जानता है ये इनका काम है, मेरा नहीं है। और अगर किसी के मन में भावना हो तो फिर वो एक कुत्ते को भी भोगता देखता है तो उसका मन मैला हो जाता है। भावना का फर्क हो गया ना। आपकी भावना कैसी है, आपकी सोच कैसी है, आपके विचार कैसे हैं, ये सब आपके अपने ऊपर डिपेंड करता है। जहां भाव शुद्ध होते जाते हैं, आपको कुछ छोड़ना नहीं पड़ता, छूटता जाता है। नेचुरल सी बात है, गन्ना और रोटी साथ साथ तो खा नहीं सकते, खा सकते हो क्या? पढ़ाई और टीवी साथ साथ हो सकते हैं? भाई आप साथ में लर्न भी करो और टीवी भी देखो, इम्पॉसिबल सी बात है, सीधी बात है, ऐसा संभव ही नहीं है ना। कैसे है ये संभावना? गन्ना खा के आपने बाहर थूकना है बाकी का, रोटी आपने अंदर ले जानी है, तो या गन्ना खाओगे या रोटी खाओगे। भोग और भगवान ये भी कभी इकट्ठे नहीं मिलते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत भोगी वृत्ति होती है इंसान की, कभी-कभी इंद्रियों को लत लगा देते हो आप। एक यंग एज में ये प्रॉब्लम होती है कि आप अपनी इंद्रियों को कोई ना कोई लत लगा देते हो। जैसे कई लोग सिगरेट की लत लगा लेते हैं, शराब की लत लगा लेते हैं। अब कहते हैं हम छोड़ नहीं सकते, हम इसके बिना जी नहीं सकते। ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो छोड़ नहीं सकते, उसके बिना जी नहीं सकते, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बस एक लत लग गई है तो वो याद आता है टाइम टू टाइम। तो डॉक्टर उसके लिए क्या बताता है, उसको थोड़ा सा चेंज बताता है रूटीन में कि फिर उसका ध्यान ना जाए उधर। लत वही चीज़ है जिसमें ध्यान जाता है, एक समय आता है ध्यान जाता है, ध्यान जाता है, चाहिए चाहिए चाहिए, चाय की लत हो जाती है कई बार, तो ध्यान जाता है चाहिए, अभी नहीं पिएंगे चाय तो तबीयत खराब होगी, ऐसा होगा, लत हो जाती है ना। यंग एज में आप कुछ चीज़ों की लत लगा लेते हो अपने को, अब आपको वो चीज़ डिस्ट्रैक्शन पैदा करती है बार बार।
और आपको लगता है शायद इतना चिंतन से अच्छा है एक बार इंसान वो कर्म ही कर ले, पर हकीकत क्या है? बोला विषय भोग की आग में जब जलो उस घड़ी गुरु को भुलाना नहीं। उस समय भजन गा लो, वाक करने चले जाओ, गुरु की चिट्ठी निकाल के पढ़ने बैठ जाओ, ध्यान हटाओ वहां से। अब ध्यान हटाना शुरू करोगे, शुरू में शायद सौ बार ध्यान हटाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। अब आप उससे भी उलझ जाते हो, बार बार ध्यान हटाना पड़ रहा है, इससे अच्छा नहीं। मन सोचता है भोग से चिंतन बुरा है, लेकिन ऐसे समय में चिंतन बेहतर, क्योंकि चिंतन को हटाने का उपाय है हमारे पास। फिर अगले दिन देखोगे सौ में से पचासी बार जा रहा है, फिर देखोगे दस ही बार जा रहा है, फिर देखोगे एक बार भी नहीं जा रहा, फिर लगेगा भूल भी गए। पर प्रयास तो करना पड़ेगा ना। जब आप टीवी का चैनल चेंज कर लेते हो तो आप अपने चैनल्स भी चेंज कर सकते हो, लेकिन अपने आप को ये विचार दे देना कि चल ठीक है, अभी चार दिन बाद यहाँ से जाऊंगा तो सही, फिर ये कर लूँगा, फिर वो कर लूँगा। कई बार तो अपने मन को मना के भी ऐसे आते हो कि चल कोई नहीं, चार दिन लगाए आता हूँ, यहाँ कोई ख्याल आ गया, चल कोई बात नहीं, अभी दो दिन बाद घर तो जाना ही है। ये चीज़ें गलत हैं। आप जो इस तरह के विचार अपने मन को देते हो तो आपने यही मन की तैयारी कर ली। अब मन इंतज़ार में रहता है, रोज़ दिन गिनेगा, एक दिन रह गया, दो दिन रह गया, इतने बजे जाऊंगा, उतने बजे जाऊंगा, फिर रास्ते भर भी प्लान करता जाएगा, मैंने तो अपने को रोका हुआ है चार दिन से इस बात के लिए। तो जब आप संकल्प का बीज ही गलत डाल रहे हो, आप ऊपर उठने की बात कैसे सोचोगे? आपने बीज ही गलत डाल दिया। क्यों गलत डाला बीज? बोलो घर ये भी उनका है, वो भी उनका है, जैसे मैं यहां रहता हूं वैसे ही वहां रहने का है, वही डिसिप्लिन, वही चीजें सब अडॉप्ट करके चलो। भगवान हमको बोलते थे जब हम वहां रह के आने लगते थे ना, घर जाके भी यही रूटीन कंटिन्यू करना। जैसे वहां सुबह पाँच बजे उठ जाते थे, छः बजे भगवान के पास वॉक के लिए पहुंचना होता था, पूरे दिन की तैयारी करके, बिल्कुल वही रूटीन। ये नहीं कि चलो अब तो हम अपने घर आ गए, आराम से उठेंगे, देर से सोएंगे। कई लोगों को हम देखते हैं, इवन सत्संग करने वालों को भी कईयों को मैंने देखा है, अपने आप को गुरु के डिसिप्लिन में बांध के नहीं चलते।
वो सोचते हैं कोई बात नहीं, अब तो हम अपने ही आए, जितने बजे मर्जी सोएं, जितने बजे मर्जी उठें। अब एक व्यक्ति जब अपने सिर पे गुरु को समझ ही नहीं रहा, प्रोग्रेस क्या करेगा? डिसिप्लिन्ड होके चल ही नहीं पाएगा। आप एक बात समझना, जीवन में अनुशासन का बहुत ज़बरदस्त महत्व है। आपको सुव्यवस्थित होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। देखो, है सब ईश्वर अर्पण, हम भी जानते हैं, करण करावन आपे आप है, लेकिन मॉर्निंग में उठ के अगर हम एक सही शेड्यूल नहीं करते हैं अपने को, पूरा दिन बिखराव में जाता है। शेड्यूलिंग तो करनी पड़ती है, वो ठीक है जो भगवान का हुक्म होगा, लेकिन एक सुचारू व्यवस्था चलाने के लिए आपको अपने को शेड्यूल करके तो चलना ही पड़ता है। हर चीज को तभी तो आप समय दे सकते हो और अपने आप को आलस से भी बचा सकते हो। अगर कोई व्यक्ति शेड्यूलिंग नहीं करता, आप सुबह सुबह, हम भी कई बार मॉर्निंग वॉक पे ही पूछते हैं, भाई आज का क्या शेड्यूल है, कितने मिलने वाले, कौन आने वाला, कौन जाने वाला, हमको कहीं जाने का है, हमको कहीं पहुंचने का है। एक शेड्यूल तो बनाना पड़ता है पूरे दिन का। कितने लोगों को हम देखते हैं लाइफ में शेड्यूल ही नहीं है कोई, और ऐसे लोगों को मन घसीटता है, भोग घसीटते हैं। इनडिसिप्लिन हमेशा आपको विकारों के खड्डे में फेंकेगा। इनडिसिप्लिन्ड व्यक्ति हमेशा इन चीजों के अधीन होगा। खाने का गुलाम, सुखों का गुलाम, नींद का गुलाम, रसों का गुलाम, क्योंकि बिल्कुल अनशेड्यूल्ड है। आप देखो अभी वर्क फ्रॉम होम है आप लोगों के, है ना, लेकिन शेड्यूल है ना। अगर आपको 8 घंटे 9 घंटे काम करना है तो करना है। आपने इतने बजे 12 बजे लॉगिन किया दोपहर को, चलो सत्संग के बाद, तो बैठो भैया 9 बजे तक। अगर आप हटे तो काउंट होते होंगे ना आपके आवर्स वगैरह जो भी, फिर आपको उसका हर्जाना भुगतना पड़ेगा। उन्होंने आपको घर बैठे भी शेड्यूल कर रखा। ये नहीं घर में पार्टी करते रहो, लॉग इन करके तुम सो जाओ। कॉल्स आते हैं, फोन आते हैं, मैसेज होते हैं, पूरा अटेंटिव। ऑफिस में हो सकता है अटेंटिव ना होते हो, घर में ज़्यादा आफत हो गई है, <laughs> ज़्यादा अटेंटिव रहते हो, है ना। सीखो यहाँ से। ऑफिस का काम अगर घर है तो अटेंशन ज़्यादा चाहिए। गुरु के पास तो फिर भी माहौल बड़ा अच्छा है, घर ज़्यादा अटेंशन चाहिए। Be careful and you won't fall. लेकिन जिस व्यक्ति के लाइफ में शेड्यूल्स नहीं है, डिसिप्लिन नहीं है, वो भी बड़ा बेकार है। कई लोग यहाँ पे ही आते हैं ना, हम पूछते हैं कैसे तुम लोगों का, पता नहीं, देखेंगे, सोचेंगे। अरे भाई तुम इतने इनडिसिप्लिन कैसे हो सकते हो, अनशेड्यूल्ड कैसे हो सकते हो?
वो एक अलग बात है, तुम अपना शेड्यूल रखो और हमसे पूछो अब आपकी क्या आज्ञा। लेकिन शेड्यूल ही नहीं पता कुछ, चले जा रहे हैं बस। ऐसे रेले में नहीं जाना जैसे वो चले जाते हैं ना बिहार विहार के लोग, हंसते हो तुम लोग उन पे, ये बिहारी बाबू रेले में चले जा रहे हैं। तो तुम सब भी वही तो हो। तुम्हें अपने लाइफ में पता है तुम्हें क्या करना है। हमें पूरे दिन का पता हो, मुझे थोड़ी देर अपने भजन को भी देना है, थोड़ी देर अपना सत्संग भी सुनना है, लिखना पढ़ना भी है, अपने शरीर को भी वक्त देना है, अपने आजीविका को भी समय देना है। एक शेड्यूल होना चाहिए। यंग एज में बच्चों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम, कोई शेड्यूल नहीं है। बनाते हैं, फॉलो नहीं करते। फिर हर नए साल पे बस अब पहली जनवरी से जिम जाना ही जाना है। न्यू ईयर के दिन कौन जाता है पहले दिन? हफ्ते बाद, आठ तारीख से, सात तारीख से। अच्छा ऐसे करते हैं, फरवरी में जो वो पहली तारीख ना मंडे आ रही है उस दिन, अच्छा फिर वैलेंटाइन के बाद होता है ना। बनाए शेड्यूल तो कभी फॉलो नहीं किए, और अब इतनी आदत हो गई है, लगता है बना के ही क्या करना है शेड्यूल, चलता तो हूं नहीं मैं उसमें। आप लोग जो यंग एज में ऐसे दिखते हो ना, इतने कमजोर शारीरिक रूप से भी मानसिक रूप से भी, ये निर्बलता आप लोगों के अनशेड्यूलिंग और इनडिसिप्लिन का नतीजा है। ईश्वर ने शरीर भी इतना खराब नहीं दिया, मन भी इतना खराब नहीं दिया। जिसका तन रोगी उसका मन रोगी, जिसका मन रोगी उसका तन रोगी। ज्ञानियों को, ब्रह्म ज्ञानियों को देखो, दादाजी का अक्सर आप लोग आदर्श सुनते हो। पैदल और परहेज सारी जिंदगी फॉलो किया उन्होंने, पैदल और परहेज, वॉक नहीं छोड़ी किसी दिन। अब स्थिति तो बोलते हैं ब्रह्म ज्ञानी की अजगर की न्याय। अजगर एक जगह बैठा है, इतना भी पुरुषार्थ नहीं करता कि कुछ अपना शिकार ढूंढे, कुछ ढूंढे। क्या करता है वो? वहीं बैठा है, भगवान ने उसकी सांस में जहर दिया है, दूर से ही शिकार कर लेता है। ब्रह्मज्ञानी की भी यही स्थिति है। ब्रह्मज्ञानी की स्थिति मन से है, तन से अजगर नहीं बन जाता। मन से संकल्प विकल्प रहते है। सुनते हैं अजगर की न्याय स्थिति है तो पलंग पे अजगर की न्याय पड़े रहो, शरीर में डालते रहो, ये खाता पीता रहे और फैलता रहे।
सच में एक दिन पलंग से पलंग हो जाएंगे ऐसे लोग। छोटा पड़ेगा पलंग ही, पलंग कवर हो जाएगा सारा, और क्या होगा। तो ये मूढ़ता है। इस एज में तुम्हारी बॉडी कितनी अच्छी होनी चाहिए, ग्लोइंग फेस होना चाहिए, विचार अच्छे होने चाहिए, हर वक्त तुम उत्साहित होने चाहिए। तुम नौजवान बच्चे ढीले, कमजोर, आलसी, समझ में आता है ना तन स्वस्थ है ना मन स्वस्थ है, तुम्हें अपने को चलाना ही नहीं आता। अपने वकील बन के अपना मन चलाओ, अपने डॉक्टर बन के अपना तन चलाओ, कॉमन सेंस की बात है। अपने डॉक्टर बन के अपने शरीर को चलाओ और अपने वकील बन के अपने मन को चलाओ, मन की दलीलें काटो। लेकिन आप लोगों का सब हिसाब ही गड़बड़ है, इसीलिए यहां प्रोग्रेस नहीं होती। क्योंकि यहां पर जब साधने की बात है, एक व्यक्ति अपना तन ही नहीं साध के चल सकता, उसको मन क्या सधवाएं और उसको बोध की अवस्था तक क्या ले जाएं। ना तन सधा हुआ है ना मन सधा हुआ है, क्या सधा हुआ है बताओ? तुम्हें क्यों आलस है? अगर तुम यहां रहते हो, सुबह पांच बजे उठ सकते हो, अपने घर में क्यों नहीं? अगर तुम यहां सुबह तैयार होके भजन में बैठ सकते हो, वॉक पे जा सकते हो, अपने घर में क्यों नहीं? शेड्यूल्ड होना चाहिए इंसान को, डिसिप्लिन्ड होना चाहिए। ये तो ज्ञान के लिए भी जरूरी है। अगर एक व्यक्ति अनुशासित नहीं है, उसका गुजारा हम लोगों के साथ भी नहीं। थक जाओगे, कितने दिन रह लोगे यहाँ? रहो चार दिन, छह दिन, आठ दिन। बड़ी खुशी से लिखते हो मैं एक हफ्ते का बैग लेके आया हूं। क्यों? महीना रहा लें तो जान निकल जाएगी, बीमार हो जाओगे और कुछ नहीं तो तबीयत खराब हो जाएगी, बीपी लो हो जाएगा, बुखार चढ़ जाएगा, थकान हो गई। थकान, ये थकने की उम्र है, थकने की उम्र है ये, सोच के देखो। लेकिन ये सब नतीजा है क्योंकि तुम नॉन डिसिप्लिन्ड हो। कहीं भी हो तुम वहीं गुरु का घर समझो और इसी डिसिप्लिन में रहो। पता है खाली मन शैतान का घर होता है ना, खाली छोड़ोगे तो मन जाएगा विकारों में, विषयों में, नेगेटिव थिंकिंग में, इधर उधर। पर पूरा शेड्यूल हो, डिसिप्लिन ऑफ द डे हो। मन के पास टाइम है आने के लिए, मन के पास टाइम ही नहीं है आने के लिए। पर तुम है निकम्मे, तुम्हारा खाने का समय नहीं, सोने का समय नहीं। समय है नहीं। लंच के टाइम तुम स्नैक्स खाते हो, तीन तीन बजे, चार चार बजे तुम खाना खाते हो, रात को दस दस बजे डिनर करते हो, दो दो बजे सोते हो।
ऐसा व्यक्ति ज्ञान के लिए तो बिल्कुल कामयाब नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ तो अपने आप को बहुत ढंग से चलाना पड़ता है, क्योंकि ये योग ना कम खाने वाले का, ना अधिक खाने वाले का, ना कम सोने वाले का, ना अधिक सोने वाले का, ये योग दोनों का ही पूरा नहीं होगा। जहाँ अति होगी वहाँ ये योग नहीं लगेगा। और आपके जीवन में अतियाँ हैं, क्योंकि आपने जबान के रस के चक्कर में, कभी स्नैक्स के चक्कर में, कभी कैसे एक्स्ट्रा मील्स कर दिए शरीर के, ज़्यादा खाया। अगर समय से कोई भोजन खा ले उसको अति की ज़रूरत ना पड़े, पर आपने एक्स्ट्रा खाया, ज़्यादा दे दिया। कभी उसको भी कंट्रोल किया, कम खाया, चक्कर आ रहे हैं, तबीयत खराब हो रही है, बीपी अप डाउन हो रहा है, यूजलेस। इसीलिए कभी कोई फंक्शन होता है ना, हम अनाउंस कर देते हैं कि जितने भी लोग सो कॉल्ड वीआईपीज या आप समझते हैं हम कर रहे हैं, हम नहीं करना है, हम नहीं संभालना है, सबको अनाउंस किया जाता है कि सब प्रसाद खा लो, भूखे पेट ना होए भजन गोपाला, ले लो अपनी कंठी माला। एक डिसिप्लिन है कि सबके साथ आप समय पर वही काम करो जो सब कर रहे हैं। खाने का समय आप भी खाओ, हम बाद में खाते हैं, आधे घंटे बाद। गुरुजी को कोई लड़की कहती थी ना, अभी हम आधे घंटे बाद खाएँगे, भगवान बोलते थे अभी खाओ, काम ये वाला बाद में करना। कभी-कभी बर्तन भी बीच में छुड़वा देते थे, जब सब खा रहे हैं तुम भी खाना खाओ, फिर करना बाकी का काम। शेड्यूल करके चलो चीज़ों को, तरीका होना चाहिए। अभी मुझे भूख नहीं है, अभी कितने लोग यहाँ भी तंग करते हैं आके, हम इस समय नहीं खा सकते, हमको भूख ही नहीं लगती। हम बोलते हैं उसको कह दो इसके बाद किचन बंद हो जाएगा, आपको खाना है तो अभी खाओ, नहीं तो सुबह खाना, सो जा फिर भूखे आराम से। ये नहीं हो सकता यहाँ पे कि सारा दिन किचन चलता रहेगा। एक समय है फिक्स, उस समय खाओ और किनारे लगो। कि घरों में गलत आदतें डाली हुई हैं, क्योंकि तुम्हारी माएँ हैं ना, मोह की मारी गंधारियां सारी, वो तुम्हें सब गलत समय पे सब देती हैं। रात को तुम 10 बजे भी बोलोगे परांठे बनाओ तो वो बनाएगी, 12 बजे भी रात को बोलोगे कॉफ़ी बनाओ तो बनाएगी। वो नहीं बोलेगी कि पेट बिगड़ेगा, पेट तो बिगड़ेगा। तो तुम्हें पता होना चाहिए खान पान का भी अपने, तुम्हें अपने सोने का जगने का पता होना चाहिए। क्यों नहीं स-, समय से उठते हो, क्यों नहीं समय से सोते हो? बस देर हो जाती है, हो क्यों हो जाती है? शाम से ही शेड्यूलिंग ऐसी करो कि अपना टाइम से फ्री हो और सो जाओ।
यहाँ मैंने देखा लोग आते थे ना, हमारे बच्चे तो यहाँ वाले नहीं करते, ये लोग जो बाहर से आते हैं, कोई ग्यारह तक जग रहा है, कोई बारह तक। अभी हमने यहाँ बोल रखा है दस बजे लाइट्स ऑफ, जिसको आना है आए, नहीं आना ना आए, लेकिन यहाँ शेड्यूल्स ना बिगाड़ो। दस बजे बत्तियां बंद हो जाएंगी, सबको सोना पड़ेगा, तुम्हें नींद आए या ना आए, और सुबह पाँच बजे उठना होगा। बहुत सीधी बात है। तुम पड़े रहो यहाँ सात सात बजे तक, आठ आठ बजे तक, होना ये घरों में भी नहीं चाहिए। ये सब इनडिसिप्लिन, शेड्यूल्स ना होना, ये भी विकारों का बहुत बड़ा कारण है। नेगेटिव अप्रोचेज ही होंगी। आलसी आदमी के पास क्या होगा? भगवान बोलते थे खटमल और कीड़ों को जन्म देता रहेगा पड़ा हुआ, गलत गलत सोचता रहेगा, दुखी सुखी होता रहेगा, इधर की सोचेगा उधर की सोचेगा, फालतू बैठा है, शेड्यूल है ही नहीं उसके पास कोई। अभी पूरे लॉकडाउन में लोग फ्री थे, पर हम लोग शेड्यूल्ड थे, पूरे शेड्यूल्ड थे हम, सुबह पाँच से रात दस तक पूरा टाइम शेड्यूल्ड में बांटा हुआ था, किस समय क्या करना है, किस समय कैसे चलना है, सब एक्टिविटीज थी बराबर। अपने आप को राइट वे से चलाना सीखो। तो तुम ये जो विचार कर लेते हो, अब तो चलो घर आ गया, आराम से ग्यारह बजे तक टीवी देखूंगा, सुबह आठ बजे तक सोऊंगा, ये सबसे पहली गलती है। ये जो आजकल तुम लोग सुनते नहीं ना घरों में, पेरेंट्स का भय नहीं, ये तुम्हारे विकारी जीवन का सबसे बड़ा पहलू है। बहुत प्रॉब्लम है ये। पेरेंट्स भी मोह करते हैं, लाड करते हैं, एक एक दो दो बच्चे हैं, गलत उनको शह दिए रहते हैं, मैं तेरे साथ हूँ, मैं ऐसे हूँ। किसी फील्ड में बच्चे कामयाब नहीं, नौकरी में, धंधे में, काम में है ही नहीं। पहले थोड़े से बच्चे जवान होते थे, ताने पड़ते थे घर से, काम करो, हेल्पिंग हैंड बनो। आजकल तो माताएं, मैं हूं ना, तू चिंता मत कर बेटा, मेरे को अपना सोना भी बेचना पड़े, बाप की तो परवाह ही मत कर। चलो, ऐसे बच्चे जिंदगी में कभी कम कामयाब नहीं होते, वो आजीवन भटकते हैं, क्योंकि वो इनडिसिप्लिन्ड हैं, सिर पे किसी का डर नहीं है, उनके जीवन में कोई राइट डिसीजंस नहीं है, सोचते हैं हम बहुत अक्लमंद हैं, पर वो दृष्टांत हमेशा याद रखना जीवन में। जो बोला था उन लोगों ने, बारात में बुढ़ा नहीं आएगा। एक बुढ़ा बोला मेरे को छुपा के ले चलो ट्रंक में, और वहां जाके बुढ़ा ही काम आया। उन्होंने बोला हम शादी तब कराएंगे, एक एक बकरा सब खाओ। डर गए। बुढ़ा बोला इनको बोलो एक एक करके बकरा लाओ, इतना इतना पीस आएगा, सौ लोगों को आराम से सौ बकरे खाए जाएंगे। खा लिए बकरे। बोले अब शादी कराओ। बोला पहले बताओ तुम एक बुढ़ा छिपा के लाए हो साथ। बोला नहीं। बोला लाए हो, ये तुम्हारी नौजवानों की मत ही नहीं है, ये किसी का अनुभव है। तो बड़े लोगों का होता है अनुभव, और आप यंग एज में सोचते हो हम बहुत अकलमंद। जो पेरेंट्स कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं ऐसे बच्चों के साथ, उन बच्चों की जिंदगी खराब होती है। सारी जिंदगी वो लोग गलत कंपनी में, कर्जों में डूबे हुए, जो घर का होता है बना हुआ वो बर्बाद करते हैं, क्योंकि उनके सिर पे कोई बड़ा है ही नहीं, मुसिर वाले हैं। अपने आप से लाइफ कभी भी डिसिप्लिन नहीं होती है। अब जो बात चलती है गुरु के भय की, अब मेरा इतना सब बताने का मतलब क्या था कि जहां भी तुम बैठे हो, अगर तुम गुरु की दो आंख अपने पीछे रखो, गुरु का भय ये वाला अपने साथ रखो कि गुरु की दो आंख मुझे देख रही है, तो तुम चाहे अपने घर भी बैठे हो, वहां भी तुम बहुत सही चल सकते हो, एक भी विकार हावी नहीं होगा, बल्कि तुम यहां से भी ज्यादा वहां एक्टिव हो जाओगे। लेकिन प्रॉब्लम है कि आप अपने आप के साथ गुरु को नहीं रखते हो। सत्संग के टाइम बोलते हो, वैसे बोलते हो, पर अगर अपने तन को और अपने मन को चलाना हो, आप कभी गुरु का भय साथ नहीं रखते। अदरवाइज आप थोड़ा सा भी दाएं बाएं खिसक ही नहीं सकते हो। बहुत अच्छे से चलोगे, बहुत ढंग से चलोगे, हर समय बिजी रहोगे, इजी रहोगे। आपको पता है हमेशा यंग बच्चों को काम में लगाया जाता है, और कैसे काम में? अच्छे काम में, स्ट्रांग मेहनत वाले काम में। ये तो अब आपके आ गए ना कंप्यूटर और ऑफिसेस। हमेशा यंग बच्चे मेहनत करते थे। क्यों करते थे? शरीर में शक्तियां प्रकट होती हैं एक समय में, उनका यूटिलाइजेशन होना जरूरी होता है, नहीं तो फिर उन शक्तियों को आप लोग ऐसे बर्बाद करते हो विकारों में। यंग एज में मन का किसी अच्छी पॉजिटिव तरफ लगा हुआ होना जरूरी होता है, नहीं तो ये मन नीचाइयों की तरफ जाता है। मन को उधर गति में नहीं ले जाओगे, अधोगति में जाएगा।
क्योंकि है तो सही ना, मन की भी शक्ति है, मन के पास भी अनमोल शक्तियों के खजाने हैं। अब उस शक्ति को आप किस तरफ ले जाते हो? कबीरा मन तो एक है, चाहे जिधर लगाए, चाहे भोग विषय कर, चाहे भक्ति कमाए, तेरे ऊपर डिपेंड करता है तू उस शक्ति को किस तरफ लगाता है। भोग विषय में लगाता है, भक्ति में लगाता है। तभी सब यंग बच्चों को आदत डाली जाती है जिमिंग की। पहले कसरत करने जाते थे, व्यायामशालाएं होती थीं, खेल भी ऐसे कबड्डी और ये जिसमें शरीर थकता था कि शक्ति उधर लग जाए, मन उधर लग जाए। मन सात्विक चिंतन में रहता था तो मन स्वस्थ होता था, शरीर के पास रोग नहीं होते थे। अब आपके पास ना शारीरिक मेहनत है, श्रम तो है ही कोई नहीं, मानसिक मेहनत भी कोई नहीं, तन की मेहनत भी कोई नहीं, तो शरीर आपके बीमारियों के घर, मन विकारों का अड्डा, शरीर बन रहा है बीमारी का घर, नुकसान पे नुकसान होता जा रहा है। बच्चे बाहर खेलने जाते थे, सब दिमाग अच्छी चीजों में लगा हुआ था। अब हो गए घर में सब कैद, कहाँ जाएगा मन? ऊपर से आपको फ्री में मिल गए वो सब कंप्यूटर्स और फोन, सारा गंद कचरे का डब्बा, और क्या है, ये सब था नहीं। घर में आप ऐसा कोई सामान ला नहीं सकते, बड़ों की मर्यादा, भय, फिर फैमिली के साथ बैठना, कमरों के तो रिवाज ही नहीं थे। कहाँ थे रिवाज बेडरूम्स के? हम लोग भी जब बड़े हुए कमरों के रिवाज ही नहीं थे। सारा परिवार इकट्ठे, शाम को भी इकट्ठे बैठे हैं, खाना भी इकट्ठे, छुट्टी वाले दिन भी इकट्ठे, सबके सामने रहते थे सारा दिन। सोना भी वहीं मंजियां लगाओ अपनी अपनी, सो जाओ आंगन में। तो सबका मन स्वस्थ था, छोटे से लेके बड़े तक। अब सबका मन बीमार है, बड़ों की इंद्रियां साथ नहीं देती, पर मन मुआ गंदा है अभी भी। मन अभी भी भागता है संसार की तरफ, भोगे भोग याद करता है। जवान लोग अनभोगे भोग याद करते हैं। सारे उसी लाइन में ही लगे हुए हैं, सारे उलझन में, सब हलचल में, क्योंकि मेंटली कोई स्वस्थ ही नहीं नजर आता। सबके दिमाग में गंद कचरा भरा पड़ा है, एक अपना निर्णय नहीं ले सकते तुम लोग, इतने कमजोर हो। रोज बच्चे आते हैं पूछने, हम ये पढ़े, हम ये पढ़े, हम अरे तेरे को इतना नहीं, इतना बड़ा हो गया है, तेरे को यही नहीं समझ में आ रहा, तो क्या कर? इतना माइंड डिस्टर्ब कर चुके हो, डिसीजन मेकिंग पावर्स ही चली गई हैं।
अपने आप को ही नहीं पता। कैरियर काउंसलिंग होती है आजकल, तुम किस कैरियर में जाओ वो हेल्प करते हैं। बताओ, तुम्हें यही नहीं समझ आ रहा तुम कैरियर क्या बनाओ अपना। कितना कमजोर हो गया इंसान अंदर से, मानसिक रूप से भी कमजोर हो गया, है ही नहीं हिम्मत कोई बात करने की, काम करने की। काम तो एक नहीं कर सकते। अभी तुम्हें बोलें चार सीढ़ी चढ़ जाओ, हाँफ जाओगे, इतना तो दम नहीं है शरीर के अंदर। तन भी रोगी, मन भी रोगी, आखिर तुम करोगे क्या? फिर शादी ब्याह कर लेते हैं, फिर एक दूसरे से भिड़ते हैं वहां, क्योंकि जिम्मेदारियां उठाने के लिए तन में भी ताकत चाहिए, मन में भी ताकत चाहिए, दोनों कमजोर हैं, फिर भिड़ंत होती है। फिर जितनी जल्दी शादी होती है उतनी जल्दी तलाक हो जाते हैं, छुट्टी है। तो सब रोगी ना अंदर से, धीरज नहीं है अंदर, थोड़ा सा सहन करने की ताकत नहीं है, अंडरस्टैंडिंग लेवल्स नहीं है, अपने से ही खिजे पिटे रहते हैं सारा दिन, सब अपने से खिजे हुए हैं। क्यों? शरीर में हिम्मत नहीं है, मन प्रसन्न नहीं है, तो खिजी रहेगी और क्या रहेगा। शरीर थका थका रहता है, मन परेशान परेशान रहता है। अब ऐसे में कोई बात करे तो लड़ाई होती है। <laughs> यंग एज में ये हालतें होनी ही नहीं चाहिए। इतना धीरज हो, हर बात को सुन सको, समझ सको, प्यार से टैकल कर सको, इतनी खुशी हो तुम्हारे अंदर, किसी की, किसी को खुशी का कारण दे सको। कहते हैं हम खुशी दे रहे हैं, खुशी तुम क्या दोगे? उसको खुश होने का कारण दो तो खुश होएगा वो। अब पेरेंट्स आजकल क्या करते हैं, बच्चों के लिए सारी बाहर की चीजें बना देते हैं, फैसिलिटीज। कहेंगे देखो बेटे हम तुम्हारे लिए क्या क्या करते हैं। अरे उनको मेंटल सपोर्ट चाहिए, तुम्हारा साथ चाहिए, वो तुम्हें मिस कर रहे हैं, एसी और खिलौने थोड़ी मिस कर रहे हैं। अब हम लोग छोटे थे, हमारे घरों में तो कुछ नहीं होता था, ये सारे रिवाज बाद में आए, कूलर तक भी नहीं होते थे हमारे घरों में तो फिर। लेकिन पेरेंट्स का सपोर्ट होता था, प्यार होता था, साथ होता था। पेरेंट्स को ही नहीं पता हमारे बच्चों को क्या चाहिए, क्योंकि वो तो अपनी अपनी खींच में है। बाप अपनी खींच में है, माँ अपनी खींच में है, बच्चों के स्कूल तक जाने की फुर्सत नहीं, पीटीएम के लिए घर में लड़ाई हो जाती है, मेरी मीटिंग है तू जा, वो कहेगी हर बार मैं जाती हूँ, इस बार आप जाओ। वो बच्चा बेचारा देखता रहता है, इनको मेरे लिए एक घंटा नहीं है, क्या हो रहा है ये। सब रोगी हैं।
क्योंकि सब अपने अपने सुख के भोगी हैं और उन सुखों ने बना दिया इतना कमजोर, उन सुखों ने कर दिया अंदर से इतना वीक। बना तो लिए दायरे, अब इनको भी नहीं निभा पा रहे, हो गए परेशान। और तुम लोग ये देख लो, ज्यों-ज्यों समय बढ़ रहा है तुम्हारा ये, इनकी तो फिर भी बड़ी एज में जाके ये दिक्कतें आई, यंगस्टर्स को तो ले अभी आते हैं। इतना अजीब लगता है, आजकल तो बच्चे शादियां करते हैं, तेरा खर्चा तू कर, मेरा खर्चा मैं करूं, ये शादी का मतलब क्या हुआ? दोनों कमाते हैं क्योंकि, अच्छा तू अपना जमा करे, नहीं। होटल में खाना खाने इकट्ठे जाते हैं, बिल अपना अपना, या एक बार उसने दिया एक बार उसने। प्यार तो नदारद ही होते जा रहे हैं भाई, बीच में से क्या बनते जा रहे हो? तू अपनी अपनी रिश्तेदारी निभा, मैं अपनी अपनी। शादी क्यों करी थी भाई, ठीक तो रह रहे थे फिर तुम, जब सारा कुछ अपना अपना तो था ही, मतलब शेयरिंग खत्म, स्टेमिना ही नहीं है शेयर कर सकें, एक दूसरे के रिलेशंस को, एक दूसरे के इमोशंस को रिस्पेक्ट कर सकें। रोगी नहीं है तुम, अपने पेरेंट्स के इमोशंस की नहीं रिस्पेक्ट कर सकते, बच्चे हो अभी, शादियां नहीं हुई अभी, फिर रोगी हो नहीं हो, कितने रोगी हो तुम, पेरेंट्स के इमोशंस की रिस्पेक्ट नहीं कर सकते, उनकी खुशी के लिए मुड़ नहीं सकते, उनका कहना नहीं मान सकते, अपनी चला के खुश होते हो, उनको वक्त नहीं दे सकते। क्या है ये? फिर जब अपने लाइफ को अच्छे से शेड्यूल करो, सबके लिए रखो समय, तुम्हारा मन गंदगी में जाए ही ना। टाइम है तुम्हारे पास तो मन कचरे में जाता है। टाइम होना ही नहीं चाहिए यंग एज में। मुझे आज भी याद पड़ता है, भगवान हमको चलाते थे सुबह पाँच से रात ग्यारह तक, सुई की नोक पे कितने साल चले होंगे हम ऐसे, पूरा शेड्यूल था, एक मिनट का रेस्ट नहीं था बीच में। सत्संग सुनाना भी दो दो वक्त, और ट्यूशन पढ़ना, ट्यूशन पढ़ाना, बड़ा सारा काम था। कॉलेज था, सीए की क्लासेस थी, भगवान ऐसे शेड्यूल में चलाते थे। और कभी थकने लगो, कमजोर पड़ने लगो, डांट पड़ती थी, पुचकार नहीं मिलती थी। एक बार याद है, हम पहुंचे थे, मंगलवार ही था सुबह, और किसी के घर जहां मंगलवार शाम को सत्संग होता था, उनके घर ही लंच था। तो सत्संग के बाद वहीं गए, ऐसे ही जाके अभी बैठे ही डाइनिंग पे भगवान बैठे थे, पास बैठा लिए, पूछने लगे और सब ठीक चल रहा है, सब तरफ जाते हो सत्संग, तुम्हारा ठीक चल रहा है? तो थोड़ा सा लगा दुखती रग पे हाथ रखा है किसी ने, तो बड़े दुखड़ा सुनाया कि सुबह चा-, पाँच से रात ग्यारह तक भगवान बिल्कुल ऐसे थक जाते हैं जैसे।
नेचुरल है, यंग एज भी थी, छोटा उम्र थी, थोड़ा सा कह दिया। इतना क्रोध में आ गए भगवान, बोला निकल जा, मेरे पे एहसान है कोई, मैं बुलाने आई थी क्या? इतना डांटा, वो सारा कुछ भूल गया, लगा ये तो खाम खा पहले दिन ही नाराज हो गए, हम रहेंगे कैसे अब। ये ऐसे भगवान सीधा कर देते मिनट से पहले। इतना जोर से चिल्लाए, सारे उनके घर के भी इकट्ठे हो गए और सब इशारा करें, तूने क्या कह दिया ऐसा, क्या किया है तूने, क्या कह दिया है, भगवान इतना गुस्से में आ गए हैं। खैर थोड़ी देर में नॉर्मल हो गए, फिर प्यार से समझाया भी, बोले अगर हम तुमको बिजी नहीं करेंगे तो हम तुमको इजी नहीं कर पाएंगे। एक समय कर्म के खाते ही तो कट रहे हैं तेरे, उसके बाद प्रकृति तुझे बहुत सुख देगी, दुनिया में किसी को नहीं मिला, प्रकृति तेरे को वो सुख देगी। भले फिर बहुत आशीर्वाद भी दिए, पर चलाया बहुत स्ट्रिक्टली चलाया। उसमें भी लास्ट में क्या हुआ, हमारा सीए का शायद लास्ट ही चल रहा था, क्लासेस लास्ट के तीन चार महीने थे, तो पूरे ग्यारह बज के पाँच मिनट पे बस उतारती थी, घर के पास बस स्टॉप था जो, एग्जैक्ट इलेवन फाइव, और घर आके डिनर खाना होता था। तो हमारे बिल्कुल साथ में कोई घर था, तो वो लेडी थोड़ी परेशान थी अपने हस्बैंड से। एक दिन पता नहीं छुट्टी थी क्या था, हम घर थे, उसने बात की, मैंने फ़ोन पे भगवान को बात बता दी, मैंने कहा सत्संग भी नहीं जा पाती और बड़ी परेशान भी है। बोले उसका हस्बैंड कितने बजे सोता है? मैंने कहा मिलिट्री विलिट्री का है, शायद नौ साढ़े नौ सो जाता है। बोले उसको कह ग्यारह बजे जब तू घर आता है ना, नीचे आ जाया करे तेरे पास। मैंने कहा ग्यारह बजे? बोले हाँ, जितनी देर तू खाना खाता है दस पंद्रह मिनट, उससे उतनी देर बात कर ले, वो सेटल हो जाएगी। वहां भी काम लगा दिया। अब रात को ग्यारह सवा ग्यारह कई बार मन हो, नहीं भी होता है खाने का भी, आके अपना सो जाए इंसान। पर हम ग्यारह दस पे घर पहुंचे, पांच मिनट लगता था बस स्टॉप से। और वो आंटी वहां टहल रही होती थी, दूर से नजर आ जाती थी कि बड़ा गुस्सा भी आता था कि एक दिन ये बीमार भी नहीं होती, इसको बुखार, भाई सो जाए एक दिन। मैं गुरुजी को ये कह सकूं कि आज वो नहीं आई, लेकिन वो भी बड़ी पक्की थी नियम की। खैर भगवान ने वहीं से उस पर भी कृपा की, बहुत सेटल हुई घर में। कहाँ वो बातें करती थी सुसाइड की, और शायद अभी तक भी ठीक ठाक है। ये भी कृपा की उनके ऊपर। लेकिन हम एक बात कहते हैं, वो उन्होंने समय नहीं छोड़ा था, टाइम ही नहीं था, कुछ सोचने का टाइम ही नहीं था।
एक सेकंड का टाइम नहीं होता था कुछ बंदा सोच ले, इधर झांक ले, उधर देख ले, टाइम ही नहीं था। तो अगर आप अपने को इन सब चीज़ों से इस एज में छुड़ाना चाहते हो ना, तन मन को स्वस्थ रखना होगा और उसके लिए आपको अपने को शेड्यूल्ड करना होगा, बिजी करना होगा। चाहे कोई खाली भी हो जाए ना इस कार्य के लिए, तो भी अगर उसके लाइफ में शेड्यूल नहीं है, बिजीनेस नहीं है, वो कभी आत्मबोध को प्राप्त भी नहीं होगा, कभी खुश भी नहीं रह सकेगा, आनंद नहीं होगा उसके पास, प्रसन्नचित्ता नहीं होगी, क्योंकि उसका मन रोगी बना ही रहेगा। रोगी मन तो फिर कहते हैं ना, स्वस्थ तन में स्वस्थ मन का वास होता है, और स्वस्थ मन होता है तभी तन स्वस्थ हो पाता है। दोनों अरस परस चीजें हैं। तो अपने को शेड्यूल्ड रखो, डिसिप्लिन्ड रखो, गुरु के ज्ञान से अपनी समझ खोलते चलो, अपने आप को व्यस्त रखोगे ना तो अस्त व्यस्त बिल्कुल भी नहीं होगे। आई बात समझ में?